हेलो गाइज, कैसे हो आप लोग। तो आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप बिना कैपकट को यूज करे अपने वीडियो में कुछ इस तरह का ग्लो इफेक्ट डाल सकते हो। रीजन ये है कि मैं आपको बिना कैपकट को यूज करे इस तरह का वीडियो एडिटिंग सिखाने वाला हूं, क्योंकि काफी सारे लोगों के फोन में कैपकट वर्क नहीं करता। आप में से काफी सारे लोग बोलते हैं कि हमारे फोन में कैपकट वर्क नहीं कर रहा है, इसलिए आज आपको बिना कैपकट को यूज करे ही वीडियो में Cinematic Glow Effect डालना सिखाऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना और चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो, वीडियो में ग्लो इफेक्ट ऐड करने के लिए आज हम कैपकट का तो यूज़ नहीं करने वाले हैं, बट किसी ना किसी वीडियो एडिटिंग ऐप का तो हमें यूज़ करना ही पड़ेगा ना। जी हाँ, तो हम आज यूज़ करेंगे node video editor, जो कि आपको ईजिली गूगल प्ले स्टोर पे मिल जाता है। आप वहां से इसे इंस्टॉल कर सकते हो। इंस्टॉल करने के बाद आप इसे ओपन करना, कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। नाउ अब आपको यहाँ पे एक न्यू का ऑप्शन दिख रहा होगा, इसके ऊपर आप क्लिक कर देना। यहाँ पे आप क्लिक करोगे देन आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा जिसमें कि आपको सिर्फ एक चीज करना है और वो ये है कि प्रीव्यू रेजुलेशन के ऊपर क्लिक करके इसे 100 कर देना। ठीक है, ये आप कर दो। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना वीडियो को ऐड करना होगा। तो वीडियो ऐड करने के लिए ये जो प्लस का बटन आपको दिख रहा है रेड कलर में, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको एक मीडिया का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे आप क्लिक कर देना। फिर वीडियो के ऊपर आपको क्लिक करना, देन आप वीडियो को सेलेक्ट कर सकते हो। आपके डिवाइस में जितना भी वीडियो होगा वो सारा यहाँ पे आ जाएगा। अब जो आप यूज करना चाहते हो उसे आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेना। जैसे कि मैं इस वाले वीडियो को सेलेक्ट कर लेता हूं, उसके बाद ऐड के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। आपका जो वीडियो होगा वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। और मैं इसे प्ले करके दिखाऊं तो आप यहाँ पे देख सकते हो बिल्कुल एक नॉर्मल सी वीडियो है, आप यहाँ देख पा रहे हो। अब इसमें ग्लो इफेक्ट ऐड करने के लिए आपको यहाँ पे एक प्लस का बटन दिख रहा होगा, आप इसके ऊपर क्लिक कर लो। फिर आपको यहाँ पे एक एसेस स्टोर का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ आप क्लिक करना। देन आपको यहाँ पे ग्लो करके दो इफेक्ट मिलेंगे, जैसे कि एक आपको यहाँ ग्लो स्कैन मिलेगा और एक सिंपल ग्लो मिलेगा। तो आपको यहाँ पे जो ग्लो है ना सिंपल वाला, इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ आप जैसे ही क्लिक करोगे आपके जो वीडियो है उसके ऊपर ग्लो इफेक्ट ऐड हो जाएगा, बट वो व्हाइट कलर में होगा, लाइक आप यहाँ देख पा रहे हो। ठीक है, तो अब इसका कलर वगैरह चेंज करके इसे सिनेमैटिक बनाने के लिए सबसे पहले आपको इसका कलर चेंज कर देना है। तो आपको यहाँ पे एक ग्लो कलर का ऑप्शन दिख रहा है, इसके ऊपर आप क्लिक कर लो। देन ये जो कलर पैनल है इसकी मदद से आप इसका कलर को चेंज कर सकते हो। तो जो ये जो सबसे पहले जो छोटा वाला सर्कल है ना, इसे पकड़ के आप ये साइड लेके आ जाओ। ठीक है, ये साइड लाने के बाद आप जो कलर रखना चाहते हो, जो कलर आपके वीडियो के ऊपर सूटेबल होता है उस कलर को आप यहाँ से सेलेक्ट करना। जैसे कि हमारे वीडियो के ऊपर ये जो येलो टाइप का कलर है या फिर ये वाला, ये सही लग रहा है तो मैं इसे रख लेता हूँ। ठीक है, फिर आप यहाँ से इसे डन कर सकते हो। देन उसके बाद आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस मिलते हैं जिससे कि आप अपने ग्लो इफेक्ट को और बेहतर बना सकते हो। लाइक अगर आपको इसका स्कैटरिंग बहुत ज़्यादा लग रहा है तो आप यहाँ से इसे इस तरीके से कम कर सकते हो, ठीक है। कम करो तो होगा ये फैलेगा नहीं, जैसे इसको अगर आप बढ़ा दोगे तो पूरा वीडियो में ये ग्लो फैल जाता है। वहीं अगर आप इसे कम करोगे तो ये एक जगह पे सेचुरेटेड हो जाएगा, जो कि देखने में थोड़ा बेटर लगता है, ठीक है। तो इसका वैल्यू आप थोड़ा बहुत कम ज़्यादा करके देख लेना, जैसा आपके वीडियो के ऊपर सही लगे उस तरीके से आप यहाँ पे रख लेना। ओके, साथ ही में आपको यहाँ पे एक इंटेंसिटी का भी ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर भी आप सिमिलर वे में, और आप यहाँ देख पा रहे हो इसको यूज़ करने में काफ़ी मजा आता है। मतलब कि इसे आप इस तरीके से ऊपर करोगे तो बढ़ेगा, नीचे करोगे तो डिक्रीज होगा, ठीक है। कुछ इस तरीके का इसका ये फंक्शन है जो कि काफ़ी कमाल का है। सो ये मज़े को साइड में करते हैं और जितना आपके वीडियो के ऊपर इंटेंसिटी सही लगे उतना आप इंक्रीज करना। जैसे कि हमारी वीडियो में थोड़ा हम यहाँ इतना रख रहे हैं ना तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, बट स्कैटरिंग को थोड़ा हमें एडजस्ट करना होगा। जैसे कि हमने कम कर लिया एंड इसे भी थोड़ा अच्छे से एडजस्ट कर लेते हैं, बिल्कुल सही लग रहा है। आप यहाँ देख सकते हो, मैं बिल्कुल शुरू से प्ले करके दिखाता हूँ, देख पा रहे हो कुछ इस तरीके का ग्लो इफेक्ट ऐड हो गया, ठीक है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब इसका कलर को आप चाहो तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ चेंज कर सकते हो, जो कि मैंने पहले आपको बता दिया है। इसके ऊपर क्लिक करके जो कलर सही लगे, लाइक अगर आपको ये कलर सही लग रहा है तो इसे आप रख सकते हो। और भी यहाँ पे काफ़ी सारे कलर हैं जो आपको अच्छा लगता है उसे आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेना। जैसे कि मैं यहाँ पे थोड़ा सा इधर और लाना चाहूँगा और ये सही लग रहा है। फिर यहाँ पे स्कैटरिंग को थोड़ा बढ़ा लेते हैं, मस्त लग रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप यहाँ पे ये सारी चीज़ों को थोड़ा बहुत एडजस्ट करके अपने ये जो ग्लो इफेक्ट आप अपने वीडियो को ऊपर डाल सकते हो और अपने वीडियो को सिनेमैटिक ग्लो एडिटिंग कर सकते हो, ठीक है। तो इतना सिंपल सा चीज़ है। ओके, आई होप आपको सारा चीज़ समझ आ चुका हो। और अगर आप चाहो तो इसको ना थोड़ा बहुत कलर को एडजस्ट करके, मतलब कलर करेक्शन करके इसे आप और भी बेहतर बना सकते हो। आप यहाँ पे जो प्लस का बटन दिख रहा है इसके ऊपर एक बार आप और क्लिक कर लो, फिर यहाँ पे आपको सीसी का एक ऑप्शन दिखेगा, यहाँ क्लिक करना, फिर ये जो बेसिक कलर करेक्शन है इसके ऊपर आप क्लिक करो। देन आपके सामने यहाँ पे सेचुरेशन का ऑप्शन आ जाएगा, जिसे आप यहाँ थोड़ा इंक्रीज कर सकते हो सो डेट की बिल्कुल सही लग सके। एंड शार्पन को भी थोड़ा इंक्रीज करो तो क्वालिटी थोड़ा इनहेंस होता है और कुछ नहीं होता उससे। देन आपको यहाँ पे एक वाइट बैलेंस मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके टेम्परेचर थोड़ा अगर आप बढ़ाओगे ना तो ये जो येलो टोन है या फिर ये जो येलो कलर है वो काफ़ी इनहेंस हो जाता है और अच्छा लगता है देखने में। लाइक आप यहाँ देख पा रहे हो ये और बेटर हो गया, काफ़ी अच्छा लग रहा है हमारा वीडियो, ठीक है। तो इस तरीके से किया जाता है। आई होप आपको समझ आ चुका है कैसे ग्लो ऐड करना है एंड कैसे कलर को करेक्ट करना है और सारे भी चीज़ जो भी मैंने आपको बताया सारा चीज़ समझ आ चुका है, ठीक है। तो ये कंप्लीटली एडिट हो गया। अब इसे अपने डिवाइस में सेव करने के लिए आपको यहाँ पे ये जो सेव का ऑप्शन मिल रहा है इसके ऊपर आपको क्लिक करना, फिर रेजुलेशन के ऊपर क्लिक करके इसे थाउजेंड एटी जरूर से सेलेक्ट करना, वरना क्वालिटी थोड़ा डाउन हो जाएगा, ठीक है। तो इसे सेलेक्ट करना, फिर एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक करना, आपका जो वीडियो होगा वो आपके गैलरी में सेव होना स्टार्ट हो जाएगा और कुछ ही सेकेंड के अंदर आपके गैलरी में सेव हो जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहो और खुशियां बांटते रहो।